आज मैं आपको आसान तरीके से मटर की कचौरी बनाना बताऊँगी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। यहाँ मैंने दो कप मटर को पाँच मिनट के लिए नमक पानी में बॉईल कर लिया है। अब इसे दो हरी मिर्च, बारह से पंद्रह लहसुन और एक इंच अदरक के साथ ग्राइंड कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में एक टेबलस्पून तेल गरम करके इसमें चुटकी भर हींग डालिए और फिर पिसे हुए मटर के मिक्सचर को डालकर मीडियम फ्लेम पे भूनना होगा। इसे भूनने में लगभग पाँच से सात मिनट लगता है। अब इसमें एक टीस्पून काला नमक, भुना जीरा पाउडर और चाट मसाला मिक्स कीजिए। यहाँ मैंने कचौरी का डो बनाने के लिए दो कप मैदा, एक टीस्पून नमक, एक टेबलस्पून घी और पानी का यूज़ किया है। अब इसमें एक टेबलस्पून मटर के मिक्सचर को स्टफ़ करेंगे और इस तरह से हाथों से फैलाते हुए इसे रेडी कर लेंगे। एक कढ़ाई में तेल गरम करके फ्लेम को मीडियम कीजिए और इसे डालकर कुक होने दीजिए। जब यह एक तरफ़ से पक जाएगा तो इस तरह से वह ऊपर तैरने लगेगा। अब इसे पलटकर दूसरी तरफ़ से भी पकने दीजिए। इसे पकने में पाँच से सात मिनट लगता है। और जब यह गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसे निकालकर किसी भी मीठी चटनी या आलू की रस वाली सब्ज़ी के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं।